हेलो दोस्तों, नमस्कार। मेरे इस यूट्यूब चैनल में आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को ऑन करना बिल्कुल मत भूलिएगा। एंड लाइव मार्केट में कुछ अपडेट चाहते हैं तो बिल्कुल हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कीजिए फ्री में, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, मैं HEDGING से संबंधित एक और नया सेटअप, एक नया ट्रेडिंग स्ट्रेटेजी लेके आया हूं आपके सामने। चलिए देखते हैं किस तरीके से ये काम करेगा। मैं बैंक निफ्टी के ऊपर बात कर रहा हूं इस HEDGING को। दोस्तों, अभी करंट स्पॉट प्राइस हमें देखने को मिल रहा है। ओपस्ट्रा के वेबसाइट में मैं यह डिज़ाइन बनाया है पैंतीस हज़ार तीन सौ चवालीस, मान सकते हैं पैंतीस हज़ार चार सौ रुपये का हमें प्राइस देखने को मिल रहा है। स्पॉट प्राइस हमारा पैंतीस हज़ार चार सौ का। और हम अगले EXPIRY, आज गुरुवार था, चार फरवरी है आज, आज का डेट चार फरवरी, आज EXPIRY ख़त्म होता है और कल से फ्राइडे होगा। और इलेवन फरवरी, ग्यारह फरवरी का जो EXPIRY है वह कल से शुक्रवार से एक्टिव होगा और उसमें ट्रेड होना स्टार्ट होगा कल के दिन से। तो हम कल ही इस HEDGING को बनाएंगे, हर फ्राइडे को इस HEDGING को बना सकते हैं। चलिए मैंने जो बना के रखा है उसको देखते हैं किस तरीके से हम डिज़ाइन करना है, किस तरीके से बनाना है और हमको कितना लॉस हो सकता है मैक्सिमम और मैक्सिमम प्रॉफिट क्या बन सकते हैं और इसको इसे करने के लिए हमें क्या प्रीमियम लगना चाहिए या क्या प्रीमियम ये अपस्ट्रा हमको दिखा रहा है। दोस्तों, मैंने आपको दिखाया कि अभी जो करंट स्पॉट प्राइस चल रहा है वो पैंतीस हज़ार चार सौ रुपये हम मान लेते हैं, ये प्राइस करंट है। तो हम एक हज़ार पॉइंट ऊपर जाते हैं इसके, तो हमको जो प्राइस मिलेगा वह होगा छत्तीस हज़ार चार सौ रुपये। एक हज़ार पॉइंट हम ऊपर गए तो हमको जो मिल रहा है वह है एक हज़ार पॉइंट दूर में छत्तीस हज़ार चार सौ रुपये। और हमको खतरा है कि नेक्स्ट ट्रेडिंग डे में मान लेते हैं कि गैप अप हो जाता है बैंक निफ्टी पाँच सौ पॉइंट या आठ सौ पॉइंट, तो उस कंडीशन में हमको लॉस ना हो, इसको हम सेफ रखने के लिए ही इस स्ट्रेटेजी को तैयार कर रहे हैं। तो हम मानते हैं कि एक हज़ार पॉइंट तक ऊपर गैप अप हो सकता है हमारा बैंक निफ्टी में, तब तक हम लॉस में नहीं रहेंगे। तो इसको बनाने के लिए हम हमारा जो स्पॉट प्राइस है उससे हम एक हज़ार पॉइंट ऊपर जाते हैं। ऊपर जाने के बाद हमको मिलता है छत्तीस हज़ार चार सौ का प्राइस, ये मैंने ले रखा है। दोस्तों, यहाँ हम पाँच लॉट सेल करेंगे जिसका हमें प्रीमियम मिल रहा है एक सौ संतानवे रुपये, मान लेते हैं हम दो सौ रुपये का प्रीमियम हमें पर ऑप्शन मिल रहा है, तो पाँच इंटू दो सौ का हमको मिल रहा है। ये प्रीमियम जो है वो हमको मिल जाएगा, एक हज़ार का प्रीमियम मिल रहा है। यहाँ नेट हमको जो प्रीमियम मिल रहा है वो एक हज़ार का प्रीमियम मिल रहा है। तो हमको जो प्रॉफिट होगा इस सेल की कर रहे हैं पाँच लॉट उससे, तो पच्चीस इंटू एक हज़ार मतलब पच्चीस हज़ार रुपये का हमको प्रॉफिट हो जाएगा इस सेल में। पच्चीस हज़ार रुपये हमने यहाँ बना लेंगे, इस सेल पोजीशन में हम बनाएंगे जो शॉर्ट सेल कर किए हैं। ऊपर एक हज़ार पॉइंट जाके पाँच लॉट उसको उसमें। इसके बाद हम एट द मनी से उसके आधा प्राइस में मानते हैं अभी चार सौ रुपये चल रहा है, पैंतीस हज़ार चार सौ रुपये हम चल रहा है और एक हज़ार पॉइंट हम ऊपर जाके सेल किए हैं, तो एक हज़ार पॉइंट का आधा पाँच सौ पॉइंट, पाँच सौ पॉइंट नीचे हम आएंगे तो हमको मिलेगा पैंतीस हज़ार नौ सौ रुपये। और पैंतीस हज़ार नौ सौ रुपये के कॉल ऑप्शन को हम एक लोट बाई कर रहे हैं। यहाँ मैंने एक लोट बाई कर दिया है, जिसका प्रीमियम मुझे पे करना पड़ा तीन सौ पच्चीस रुपये। ये मेरा जो एक हज़ार प्रीमियम ऊपर से मिल रहा था उसमें माइनस हो जाएगा, मार्केट नीचे आता है तो। तो मेरे को जो प्रीमियम अब मिला वह है छः सौ और पचहत्तर रुपये होगा। ये छः सौ पचहत्तर रुपये मुझे नेट प्रीमियम मिल रहा है। अब इसको मैं बाई कर दिया हूँ तब, और मार्केट नीचे की ओर क्लोज होता है, EXPIRY होता है, नीचे होता है EXPIRY, तो मेरे को कितना पॉइंट मिल रहा है अभी। अब हम ये हमारा सेटअप बन गया, ऊपर को पाँच लॉट सेल किए और जो स्पॉट प्राइस है उससे उसके आधा भाव में यहाँ हम एक हज़ार पॉइंट दूर गए और इसके आधा भाव नीचे आते हैं तो पाँच सौ पॉइंट होगा, तो हमको पैंतीस हज़ार नौ सौ के भाव को बाई करना है एक लॉट। इसके बाद अब हमको यहाँ मार्जिन बहुत ज़्यादा लगेगा, तो मार्जिन को हमें कम करने के लिए यहाँ हमने पाँच लॉट उठाया है सेल साइड, तो यहाँ हम छः लॉट बाई करेंगे बहुत ही दूर वाले स्ट्राइक प्राइस के ऑप्शन कॉल प्रीमियम कॉल को, ऑप्शन के कॉल ऑप्शन को, और इसका जो रेट होगा वह कम से कम हो सकता है। तो मेरे को यहाँ चालीस रुपये का भाव मिल रहा है, तो चालीस इंटू सिक्स मेरे को दो सौ चौबीस 240 का ये प्रीमियम भी मेरा जाने वाला है। तो मेरे को नेट प्रीमियम मिलने वाला है, वह होगा नीचे की ओर अगर मार्केट क्लोज करता है या नीचे आता है तो। यहाँ मेरे को एक हज़ार का प्रीमियम मिला इसमें से। इसके बाद उसके नीचे मैं यहाँ पे कर दिया 325 का प्रीमियम, ये 325 का प्रीमियम हो गया, ये जीरो होगा मेरा। और 40 के भाव में मैं छः गुणा किया तो 240 का ये प्रीमियम मैं पे कर रहा हूँ, ये जीरो हो जाएगा दोनों और ये मेरे को मिलेगा। तो नीचे अगर मार्केट आता है तो बिना ऊपर जाए तो मेरे को नेट मिलने वाला है प्रीमियम, वो होगा 325 और 240 ऐड कर देंगे हम, तो ऐड करते हैं पाँच छः और ये पाँच, पाँच सौ पैंसठ पॉइंट मेरा जाने वाला है। तो हम माइनस करते हैं एक हज़ार यहाँ प्रीमियम मिल रहा है और इन दोनों को जब हम ऐड किए तो आया पाँच सौ पैंसठ। ये प्रीमियम मेरे को मिलेगा जो बच रहा है वह। अब हम माइनस करेंगे इसको पाँच तीन ये चार, मेरे को जो नेट प्रीमियम मिलने वाला है वह चार सौ पैंतीस रुपये का प्रीमियम मेरे को मिलने वाला है जब मार्केट नीचे की ओर आएगा तब। तो चार सौ पैंतीस इंटू ट्वेंटी फाइव इतना मेरा नेट प्रॉफिट होगा जब मार्केट नीचे क्लोज करेगा, इस प्राइस के नीचे छत्तीस हज़ार चार सौ के नीचे क्लोज करेगा तो मेरे को इतना रुपये मिल जाएगा। करीब करीब ये दस हज़ार से प्लस होगा। कैलकुलेशन कैलकुलेशन हम नहीं करते हैं यहाँ पे। आपको समझ में आया होगा किस तरीके से हमें करना है। प्रत्येक फ्राइडे को हम इस स्ट्रेटजी को बना सकते हैं और EXPIRY के दिन हम एक निश्चित इनकम लेकर बाहर हो जाएंगे मार्केट से। यहाँ हम देख पा रहे हैं प्रॉफिट का जो प्रोबेबिलिटी है वह 78% का प्रोबेबिलिटी है, मतलब हम प्रॉफिट में ही रहेंगे। इसके बाद मैक्सिमम प्रॉफिट जो है वह अनडिफाइंड है, लेकिन मैक्सिमम लॉस आपको देखने को मिल रहा होगा। मैक्सिमम लॉस यहाँ डिफाइन कर दिया गया है, मतलब एक निश्चित सीमा का लॉस होगा हमें, जितना प्रीमियम हम पे कर रहे हैं उतना का ही लॉस होगा। उसके बाद हमारा लॉस सीमित हो जाएगा।
ये रेयरेस्ट कंडीशन में है, ऐसा लॉस नहीं होगा। लॉस होने से पहले हमको बड़ा प्रॉफिट देखने को मिलेगा और जब भी हमको बड़ा प्रॉफिट दिख जाएगा हम मार्केट से एग्जिट कर जाएंगे। अब देखते हैं मैक्सिमम प्रॉफिट हम किस कंडीशन में पाएंगे। पहले नीचे की ओर से ऊपर की ओर जब मार्केट निकलता है तब आप चार्ट में देख पा रहे होंगे, नीचे की ओर इस प्राइस में, इस प्राइस में कितना भी नीचे आ जाए हमको एक निश्चित आमदनी का होगा, एक निश्चित प्रॉफिट है, जिसका जो प्रॉफिट होगा वह दस हज़ार छः सौ पंचानवे रुपये का हो रहा है। वही जो मैंने आपको बताया चार सौ पैंतीस रुपये का जो हमको मिल रहा है प्रॉफिट, ये हमारा नेट प्रॉफिट है। नीचे किसी भी रेंज में यह मार्केट क्लोज होता है तो दोस्तों इस तरीके से हमारे जो स्ट्रेटजी है, मार्केट कितना भी नीचे आ जाए आप देख पा रहे होंगे यहाँ तैंतीस हज़ार रुपये मैंने लिया है। इस कंडीशन में भी हमको दस हज़ार छः सौ पंचानवे रुपये प्रॉफिट में रहेंगे हम। उसके नीचे कितना भी नीचे आ जाए मार्केट हमको प्रॉफिट ही रहेगा। लेकिन हमको लॉस कब होगा? लॉस होने से पहले हमको मैक्सिमम प्रॉफिट भी दिखेगा। तो जैसे हमारा नीचे की ओर फिक्स प्रॉफिट है दस हज़ार छः सौ पंचानवे रुपये का, उसी तरीके से ऊपर की ओर प्रॉफिट बढ़ता जाएगा एक समय के बाद। जैसे मार्केट ऊपर की ओर पैंतीस हज़ार चार सौ रुपये से ऊपर निकलता है और छत्तीस हज़ार पाँच सौ हज़ार पॉइंट के ऊपर के ऊपर अगर नहीं जाता है मार्केट तो हमको हमारा प्रॉफिट बढ़ता हुआ देखने को मिलेगा। EXPIRY से पहले अगर यह कंडीशन आता है, ऊपर की ओर मार्केट निकलता है तो हमको दस हज़ार से ज़्यादा प्रॉफिट देखने को मिल जाएगा। और जैसे ही हमको पंद्रह हज़ार या सत्रह हज़ार के आसपास का प्रॉफिट देखने को मिले हमारा टर्मिनल में, हम वहाँ से क्लोज कर लेंगे अपना पोजीशन, क्योंकि उसके बाद हमको बाईस हज़ार का ही मैक्सिमम प्रॉफिट यहाँ पे देखने को मिलेगा। बाईस हज़ार के बाद हमारा लॉस होना शुरू हो जाएगा, तो हम वहाँ लॉस का इंतज़ार क्यों करेंगे? लॉस का इंतज़ार किए बिना ही पंद्रह हज़ार से सत्रह हज़ार रुपये जैसे ही हमको देखने लगेगा हमारा टर्मिनल में, उस कंडीशन में हम अपना प्रॉफिट बुकिंग कर लेंगे। ये सबसे बेस्ट तरीका है इस स्ट्रेटजी को प्रॉपर तरीके से वर्क कराने का। पंद्रह हज़ार रुपये से सत्रह हज़ार के बीच हम अपना प्रॉफिट बुकिंग कर लेंगे। एक जो फर्स्ट वीक में, वीक के बीच में जब भी हमको ऐसा नज़ारा दिखने को मिले, पंद्रह हज़ार सत्रह हज़ार हमारा टर्मिनल देखने को मिल जाए, हम इसको बुक कर लेंगे। इसके बाद हमको लॉस जब कब होना शुरू होगा, छत्तीस हज़ार छः सौ के ऊपर जैसे ही मार्केट निकलता है, मतलब एक हज़ार पॉइंट अभी जो हम करंट प्राइस है उसके एक हज़ार पॉइंट ऊपर जैसे ही जाता है हमको लॉस होना शुरू हो जाएगा।
तो आप लॉस का इंतज़ार न करें, लॉस का इंतज़ार करेंगे तो आपको बड़ा लॉस का सामना करना पड़ सकता है इस स्ट्रेटजी से। लेकिन हमारा जो प्रॉफिट का दायरा है वह नीचे की ओर कितना भी गिर जाए हम प्रॉफिट में ही रहेंगे। ये इस स्ट्रेटजी का यही खास बात है। दोस्तों आपको स्ट्रेटजी समझ में आया होगा। अब हम चलते हैं इसके लिए मार्जिन कितना लगता है उसको मैं आपको स्पष्ट कर देता हूं। दोस्तों इसके लिए मार्जिन रिक्वायर्ड जो अपस्टॉक्स के माध्यम से हमें देखने को मिल रहा हुआ अट्ठासी हज़ार रुपये का मिल रहा है। इतना अमाउंट आपके पास हो तो इस तरीके का हेजिंग आप बना सकते हैं और मार्केट कितना भी गिर जाए आप प्रॉफिट में ही रहेंगे। ऐसा यह स्ट्रेटजी है। ऊपर लॉस आने से पहले आपको बड़ा प्रॉफिट दिखेगा एक बार, उस बड़ा प्रॉफिट को आपको कैच करना है। उसके बाद जो लॉस आएगा उसका इंतज़ार ना करें, बिना इंतज़ार किए लॉस का हम प्रॉफिट बुकिंग करेंगे। और बड़ा प्रॉफिट मैंने आपको रेंज भी बता दिया है किस रेंज में हम इस स्ट्रेटजी से प्रॉफिट बुकिंग कर लेंगे हमारा। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। आपको स्ट्रेटजी कैसा लगा ज़रूर से ज़रूर बताइएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।